कहिए, कैसे हैं आप? कार्यक्रम में आपका स्वागत है यीशु के नाम में। इस कार्यक्रम में आपके साथ मुखातिब होने से कुछ दिन पहले ही हमने ईस्टर मनाया है। मैं क्रमबद्ध तरीके से अपनी Bible को पढ़ता हूँ और आज प्रभु ने मुझे यह वचन दिया कि आपके साथ बांटूं। ऐसा लिखा है यूहन्ना 19 अध्याय और 28 से 30 वचन में। जब यीशु क्रूस पर मरने को था तो उसके मुँह से आखिरी वचन निकला, पूरा हुआ, पूरा हुआ, मकसद मुकम्मल हुआ, मेरा काम समाप्त हुआ, अब मैं अपने पिता के पास लौटूँगा। मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये बहुत ज़रूरी है कि आप और मैं विश्वासी होने के नाते अपनी दौड़ पूरी करें। दौड़ को मजबूती से पूरा करें। दौड़ शुरू करना तो आसान है, पर दौड़ पूरी करना इतना आसान नहीं होता। बहुत दुख होता है जब मैं सुनता हूँ कि बड़ी-बड़ी सेवकाई जिनकी शुरुआत अच्छी रही, परंतु आखिरकार किसी कारण से टूट गई या खंडित हो गई और अब उनका नाम तक नहीं है, लुप्त हो गई। यहाँ तक कि कई बार तो उनका पतन हो गया। ये बहुत दुखद बात है। यीशु को अच्छी शुरुआत वालों में रुचि नहीं है, उसे दौड़ पूरी करने वाले पसंद हैं। यीशु ने खुद अपनी दौड़ पूरी की और अच्छी तरह पूरी की। मेरे दोस्त, जब वो गतसमनी के बाग में था और पसीने की जगह खून निकल रहा था, जैसे Bible में लिखा है, क्योंकि ऐसा मनुष्य के साथ हो सकता है। डॉक्टर कहते हैं जब कोई मनुष्य अत्यंत तनाव में होता है तो उसकी शरीर में से खून निकल सकता है, और यीशु के साथ ठीक ऐसा ही हुआ। फिर भी यीशु ने कहा, मेरी इच्छा नहीं, पर हे पिता तेरी इच्छा पूरी हो। यीशु ने अपना काम पूरा किया, मुझे और आपको भी अपना काम पूरा करना है। यीशु ने कहा, बुलाए हुए तो बहुत हैं पर चुने हुए कम हैं। ऐसा आप पढ़ेंगे मत्ती के 20 अध्याय के 16 वचन में, और पढ़े मत्ती 22 अध्याय 14 वचन। बुलाए हुए बहुत, चुने हुए कम। मैं समझ नहीं पाया कि यहाँ यीशु क्या कहना चाहता था, तो मैंने इसे एक दूसरी अध्ययन की Bible में पढ़ा। इसे वहाँ एक सामान्य बुलाहट कहा गया। लिखा है चुने हुए कम हैं, तो ये चुने हुए कौन हैं? वही जो अपनी दौड़ पूरी करते हैं। बहुतेरे हैं जो शुरुआत करते हैं लेकिन भटक जाते हैं। दोस्त, हमें वो कहानी याद है कि बीज कैसे मार्ग के किनारे और पथरीली जमीन पर गिरा और कुछ अच्छी जमीन पर गिरा। तो मैं कहूँगा कि अपनी दौड़ पूरी करें, जैसे यीशु ने दौड़ शुरू की और इस पृथ्वी पर उसे पूरा किया और मजबूती से दौड़ पूरी की। जब हम दौड़ की समाप्ति रेखा तक पहुंचे तो ऐसा ना हो कि रेंग रेंग कर पहुंचे, घुटनों के बल नहीं, परंतु अपनी दौड़ जैसे एक तेज दौड़ाक पूरी करता है वैसे पूरी करें।
हम सब जानते हैं कि दौड़ शुरू करना आसान है। जब आप यीशु को जीवन देते हैं तब सब आपको पसंद करते हैं। आपका स्वागत है भाई, आपका स्वागत है बहन। वो आपको फ़ोन करते हैं और फ़ोन पर वचन भेजते हैं, अपनी अपनी कलीसिया में बुलाते हैं, आपको Bible देते हैं। पर कुछ देर बाद क्या होता है? आपको अपने पैरों पर खड़ा होना होता है, क्योंकि वो अपनी ज़िंदगी में मशगूल हो जाते हैं। ये मुश्किल होता है। अगर आप दक्षिण अफ्रीका की कॉमरेड्स मैराथन को देखेंगे तो समझ जाएँगे। वो दौड़ाक आपको बताएँगे कि सबसे मुश्किल भाग बीच का भाग होता है। उसे हैरिसन फ्लैट्स कहते हैं। यहाँ तक कि वहाँ दर्शक भी बहुत कम होते हैं। बेकार दृश्य होता है, आसपास कोई सुंदरता नहीं, बस खाली मैदान। और यहीं पर विश्वास की असल परख होती है। पर जब आप अंतिम रेखा तक पहुँचते हैं तो दृश्य बदल जाता है। आपको प्रोत्साहित करने वाले लोग आपको मिल जाते हैं। हो सकता है आप भी अपनी दौड़ के बीचों बीच हो, सब कुछ रूखा लग रहा हो, अंतिम रेखा दिखाई नहीं दे रही हो और दौड़ शुरू करने की रेखा बहुत पीछे रह गई, पर परमेश्वर के वचन को थामे रहें, दुआ में और अधिक समय बिताएँ और अधिक परमेश्वर के वचन को पढ़ें, अपने आप को अनुशासित करें, अपनी संगति का ख्याल रखें, नकारात्मक लोगों से परे रहें, पर विश्वासियों की संगति करें जो बताएँगे कि यह दौड़ का हिस्सा है। परमेश्वर आप पर अनुग्रह करे कि आप अपनी दौड़ मजबूती से पूरी करें। यीशु ने कहा, पूरा हुआ, और उसने पूरा किया, उसने काम तमाम किया। आप भी डटे रहें अंत तक। हम फिर मिलेंगे। प्रभु आपको आशीष दे ताकि आप मजबूती से अपनी दौड़ पूरी करें।
We trust that you have been blessed by today's message. For more information, please visit angusbuchan.com.